So homies, कैसे हो आप सब? I hope यार अच्छे होगे तो Shiva Matri का suggestion था कि Technicians के साथ No Combo Challenge हो जाए मतलब हमें एक move connect हो गया हमारा successfully तो उसके तुरन बाद हम दूसरा नहीं यूज़ कर सकते जैसे rope throw दिया तो उसके बाद हम wall face smash नहीं यूज़ कर सकते सो ऐसा कुछ करने वाले हैं तो इसके लिए हमने Kevin always को select कर लिया है यह मतलब इसकी ability है जो combos देने की अलगी level की insane abilities बन देगी सो इसलिए हमने इसको select लिया है No Combo Challenge के लिए तो इसकी deck से हमने rope throw wall face smash, garbage storm यह सब अटा दिये क्योंकि हम उनको use नहीं कर सकते हैं आप combos के लिए तो वीडियो चला गए तो like कर देना और चैनल पर first time आ रहे हो तो please subscribe कर देना चलते हैं यार keo show केo show सुरू हो गया भाई अभी बस hulk होगन नहीं होना चीए first opponent हमारा क्योंकि अलागी level का match yes ultimate warrior enigmatic अब इसकी फुदकने की ability हमें बहुत confuse करती है ओके तो start हमने बढ़िया किया है बहुर कोई move dgt वाव ब्लॉक दिया है invite कर दिया हमको गित ब्लॉक दो तो ब्लॉक में invite और iris whip अब इसके बाद हम दूसरा move नहीं चल सकते अब इसको health recover करने देना है ओके इसने recover कर लिया हम दे सकते हैं दूसरा move yes तो यह है मारा challenge कुछ किस तरह हैगा कि हम इसको सामने वाले को तब तक move नहीं दे सकते जब तक यह उठके दुबारा recover नहीं हो जाता first walleye attack से so यहाँ पे तगणा वाला takedown grapple दिया है भाइस ने मुँपे लिटा के जमीन में मुक्का मारा मेरे को ओ हो हाइप गोरिला प्रेस बहुत बढ़िया रणिंग स्क्लैश टू गोरिला प्रेस ध्राम बूम बूम बहुत बढ़िया इसके बाद शायद यह फुदकेगा पीछे गया यस कैनन बॉम सक्सेस्फुली कनेक्टेट पीछे चलते हैं अब हम और कोई मूब नहीं दे सकते हैं अब दे सकते हैं ना पैतरिंस अपावा बॉम इसी के साथ फर्स्ट राउंड हमने जीत लिया या तगड़े तरीके से मैच चल रहा है भी फिलाल तो हमारी पकड़ में है बस ध्यान रटना है बच गया बच गया इसके लीपिंग शोल्टर ब्लॉक से वरना बहुत खत्रा डैमेज खाते हैं हम लोग ओके यहां से टेकड़ाउं ग्रैपल नहीं हुआ हमारा भी इन्वाइटेशन फेल हो गया इन्वीटेशन आइरिस विप भी नहीं लग पाया ओल्टिमेट टॉस बहुत अगड़ा ओहो लीपिंग शोल्टर ब्लॉक भी ब्लॉक हमने किया बगार कोई फाइदा नहीं और आ सब्सक्राइब कर सकते हैं यही एक मूव हमारे पास ब्लॉक ओके फिर श्ट्राइक टे वाव रनिंग नी बैश बहुत बढ़िया कर्भी स्टॉम भी लगे हाथ कॉंबोस पर कॉंबोस दे रहा है बंदा हम दे नहीं सकते एक भी कॉंबो यार यह बहुत ही ज्यादा खत्र पिछे आईरिस विप नहीं लग पाया लीपिंग शोल्डर ब्लॉक का मज़ा चकते हुए हम लोग तगड़े तरीके से बहुत बढ़िया क्या मारता है या लात घुंसा मूँ नाक सब खोड़ फाड़ के रख देता एक दम तगड़े तरीके से मारता है लीपिंग शोल्ड कर दिया है ओविंस को फर्ष मैच में चलते हैं सेकेंड मैच के लिए ओके कैविन ओमेंस हो हाफ मैन हाफ मशीन प्रिव मैकिंटाया बहुत बढ़िया क्लैमोर के लिए हम लोग है रेडी देखते हैं हम लोग क्लैमोर का मज़ा चक पाते हैं नहीं सो फर्ष मैच में अल्ट भाई एनरजी आईरे स्वेप आखरी वाला शॉट लगा है और जमीन में गये इसके बाद यह उठेंगे उनको रिकवर होना होगा यास तुम्हारा खताम कोई बात नहीं नहीं लग पाया तुम्हारा अलोबामा स्लैम सायद था वो इस्टानार लग गया अब हम कोई और कॉम हैं और कोई मून नहीं चल सकते इसके बाद डी डी टी से स्वागत नहीं कर सकते हम घिरा यहां है को फोपी प Character की तरीके ओके इस वाह बाद सक्सेशंवली लग गया है अब हम और को इम्टर जीच चुके और अरे नहीं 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 बट उस मैच में तो एक्दम बिल्गूल फोड़े गए हैं लाश्ट में इसमें देखते हैं ओहो शुरुआत इसमें भी कर दिये ट्रिमेकिंट टायर ने पहतरीन सा जी आंट स्विंग दे कर हमको भी केविन ओंस को संबल के रहना पादेगा फिट से यार यह ब्लॉक ना यूजञद करने की जो पाउर बहुत जादा भारी पढ़ ही हम पे फिलाल ब्लॉक लगाया हमने शौरी कॉम्बोस ना الزोग करने की पाऊवर ऊके ओके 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 पिछे पीछे पीछे मिस कर दिया इसने अपना क्लैमोर तो इस बार हम क्लैमोर के जाल से बच गए और लगाएंगे पाप पावबम फिलाल उठे गए हम कोई यूज नहीं कर सकते इसके बाद मूव अब यूज कर सकते हैं तो थोड़ा सा संबल के थोड़ा सा यस इस टाना तो इस टाना लग गया अब फिर से कोई मूव यूज नहीं कर सकते हम थोड़ी देर के लिए शान्ती का वातावरंट बनाए रखो फिर अब ये हमारा मूव नहीं लगेगा और अलबामा स्लायम का मज़ा हमें तगड़े तरीके से चखना पड़ेगा बहुत बढ़िया अभी उटके खड़े होंगे और हमने दिया ब्लॉट बहतरीन सा पीछे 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 डीडीटी है हमारे पास अरे यार बढ़िया इंविटेशन था डीडीटी लगाने का बट फिर भी लग गया है इंविटेशन के बवजूद भी हम नहीं लगा पाए तो दुबारा लगा दिये हैं कैनन बॉम रेडी है बस हमेश संभल के रहना है और मैच को करना है ओवर बहुत ही बढ़िया तरीके से हमने इस मैच को किया है ओवर तो ड्रिव मैकिंटायर को बिना कॉम्बोस के हमने हराया है तो यह राप यो बिना कैविन ओवेंस तो चलते हैं थर्ड और लास्ट मैच में तो फर्स्ट मैच में वारियर से हार दूसरे मैच में ड्रिव मैकिंटायर को हराया अब तीसरे में भाई legendary RKO वाव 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 ओसम यार technician के सामने technician तो अब combos ना use करने की जो power है वो हमें पता चलेगी कितनी भारी बढ़ती है ओके तो rope throw को हमने किया cancel out, धो भी पचार, नीचे गिराया उड़जा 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 भाई को combos ना use करना गिरा दिया है रेंडी ओर्टन ने हमको बढ़िया तरीके से जमीन में और ये combo हमने नहीं लगा cannon bomb यार slow motion में देखते हैं हमने ये start किया अपना cannon bomb और जैसे ही हम उसके करीब पहुँचे उसने फटाक से लगा दिया अपना special block move बहुत ही तगड़ा यार क्या timing थी इस block की मतलब जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है RKO की इतने बहतरीन तरीके से इसने execute किया इस block को समझ नहीं आ रहा कितनी तालिया बजाए इसके लिए हम सो बहुत ही बढ़िया यार फसाल या इसने cannon bomb को block में तो बहुतरीन तरीके से कमर का मसाज हो रहा है Kevin Owens की थोड़ा सा elbow strike लग गया अब थोड़ा पीछे अब हम DDT दे सकते थे नहीं लगा कोई बात नहीं cannon bomb इस पार लग गया successfully बहुत पीछे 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 पाप पावर बॉंब ओके अब ये उठके खड़े होंगे यस तो हमार elbow strike फिर लग गया है बहुतरीन तरीके से फिर से block अरे यार यार ये क्या हुआ ब्लॉक में फसाल नहीं इसके या फिर block ये गया धीरे से block लाया मेरे पास और हमने दिया stunner और ये है वो moment अच्छा तो इस वड़ तक animation हो गया था इसका block का खतम मतलब साइद milliseconds का फर्क था वरना हम first गये होते इस बार भी stunner से तो हमने stunner इस बार successfully लगा दिया है ना कि cannon bomb के तरीके जिसमें first गये थे हम block में so first round हमने इधर भी जीत लिया है हर match में हमने first round जीता है बस starting के match में हम second round हार गये थे और इसमें देखते हैं इस बार तो Randy Orton को Iris Whip का मजा चखाया पीछे और move दे नहीं सकते हैं Randy Orton की RKO miss वो throw फिर cancel out हमने किया है धो भी पचाड से तगड़े तरीके से उटजा उटजा भाई उटजा थोड़ा सा सबर थोड़ा सा सबर patience ओ हो वाउ block इसके बाद हमारे पास है move की कमी क्योंकि strike है उठाया हमारे पास यह नहीं है ground pickup so sad यार पीछे जा रहा है पीछे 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 cannon bomb ready लग गया अब हमारे कोई move नहीं दे सकते हैं इसके बाद पीछे जलते हैं block लगाया DDT DDT बच गया wall face smash से और हमारी DDT भी connect यह move लेकर हमने बहुत अच्छा किया DDT ज्यादा तर चार नंबर ही यूज होता है grapples में और हमने 5 नंबर यूज किया और हमने miss किया अपना pop-up power bomb ये बहुत ज्यादा भारी पढ़ सकता है पर फिलाल हम बहुत आगे मैच में अच्छी खासी पकड़ बना के रखे और हम जीद भी सकते हैं पर अभी फिलाल pack exploder suplex का मजा चक रहे हैं हम लोग फिर से कैविनो में मसाज कराते हैं जमीन में ग्राउंड से उठाया गया है सर चकड़ा रहा है फिर से मार खाते हुए और ये stunner लग गया बहुत ही तगड़ा अब बस थोड़ी सी हेल्थ बची है बोलेंगे चुरलू बर की हेल्थ और इसका मजा हम नहीं चका पाए फिलाल अभी थोड़ा बचा है कारकरम यहाँ पे इस कारकरम को खतम करने के लिए अभी एक मूव की कसर बाकी है और वो मूव हमने ब्लॉक से किया एक्जीक्यूट तो मैच को किया खतम रेंडी ओर टर्न को भी हरा दिया है आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना सब्सक्राइब कर देना